अगर कोई मुझसे पूछे कि स्मार्टेस्ट होकागे कौन है तो मैं बोलूंगा इट्स तोबिरामा सेंजू। उसने वॉर के टाइम पे ऊचिहा से लड़ने के लिए परफेक्ट जुत्सुस क्रिएट करे थे। उसे टेलीपोर्टेशन जुत्सु को और इंप्रूव करा और उसको मिनातो ने बना दिया फ्लाइंग राइजिन, जो बोरुतो भी यूज करता है। But what if I से कि बोरुतो ने वो जुत्सु खुद स्क्रैच से बनाया, उसे उस जुत्सु के बारे में पहले से कुछ मालूम ही नहीं था। Boruto got some big brain. ये इंफॉर्मेशन, कुछ लड़कों की गॉसिप, शिकामारू काशिन कोजी का इंटरेक्शन, ये सब कुछ मिला है हमें चैप्टर 16 के spoilers के अंदर। बहुत बढ़िया चैप्टर है। इस चैप्टर में कुछ फाइट वगैरह तो नहीं हो रही, पर हमें बहुत कुछ पता लगा है। और उनमें से एक चीज ये है कि अगर तुम्हारे सामने जूरा आए तो भाग जाओ। Just like third grade ninja war के अंदर ये अनाउंस हो चुका था कि अगर तुम्हारे सामने मीनातो आता है भाग जाओ, जहां भी सेम चीज हो रही है। अगर जूरा दिखे मत लड़ो, भाग जाओ। चलो सब कुछ बताऊंगा तुम्हें चैप्टर के अंदर, स्पॉइलर शुरू कर दे, पर पहले बता दूं ऑफिशियल ट्रांसलेशन नहीं है, जब आएगा अच्छे से बात करेंगे। चैप्टर कवर पे है आइडा, बिकॉज शुरू में 10-15 पेजेस हैं चैप्टर के अंदर, वो हमें उसकी वजह से देखने को मिलने वाले हैं। boruto chapter 13 के अंदर जब काशिन कोजी बोरुतो अपनी पावर्स के बारे में बता रहा होता है कि वो मल्टीपल फ्यूचर दे सकता है, बोरुतो बोलता है अच्छा है पर इसका फायदा क्या है, क्योंकि एग्जैक्टली क्या होगा हमें वो नहीं पता लगेगा। काशिन कोजी बोलता है हाँ ये बात सही बोल रहा है, पर फ्यूचर देख के मैं ये बता सकता हूँ कि तू फ्यूचर में कौन कौन सी टेक्निक सीखेगा, और अगर मैं तेरे को अभी बता दूं तो अभी सीखना शुरू कर देगा टेक्निक्स को। तो इस चैप्टर के अंदर उसी पर्टिकुलर चीज पे बात हो रही होती है। हमें फ्लैशबैक देख रहे हैं बोरुतो और काशिन कोजी का, जो एग्जैक्टली फ्लैशबैक नहीं है। ऐसा क्यों बताऊंगा आगे। चैप्टर शुरू होता है यहाँ पे काशिन कोजी स्पेस टाइम निंजुत्सु के बारे में बोरुतो को बता रहा होता है। वो बोलता है इंस्टेंटली ट्रांसफर करना खुद को किसी ऑब्जेक्ट को किसी भी लोकेशन तक कि काइंडा उड़ने की तरह है जो ओत्सु के पास पावर होती है। बोरुतो तूने पास्ट के अंदर ऐसी कुछ पावर मैनिफेस्ट करी है, बट वो बस आउट बस था, मतलब तू खुद कंट्रोल करके नहीं कर पाया था उन पावर्स को यूज। पर आज से 6 साल आगे जाके तू इन पावर्स को अच्छे से कंट्रोल कर पाएगा। तू अपने निंजा टूल्स के अंदर अपना चाकरा असाइन कर पाएगा और इंस्टेंटली कहीं भी टेलीपोर्ट कर पाएगा जहां तेरे निंजा टूल्स होते हैं। और इस टेक्निक को कहा जाता है फ्लाइंग थंडर गॉड टेक्निक। आगे काशिन कोजी बताता है ये तेरे दादा भी टेक्निक यूज करते थे, बट तेरी और उनकी बहुत अलग है। ऐसा इसलिए बिकॉज काशिन कोजी ने जो फ्यूचर देखा है उसके अंदर बोरुतो खुद से ये टेक्निक इन्वेंट करेगा। जो बोरुतो टेक्निक यूज करता है फ्लाइंग राइजिन, वो थोड़ी अलग है मिनातो वाली से, क्योंकि इसमें बोरुतो खुद कुछ यूनिकनेस है। देखो बोरुतो इस टाइम काशिन कोजी के साथ में और इस टाइम उसने सासुके को खो दिया है, तो बोरुतो समझ गया होगा कि उसे कोई ऐसा जुत्सु ढूंढना पड़ेगा जिससे वो कोई भी सिचुएशन बहुत इजीली एस्केप कर सकता है। तो इसलिए फ्यूचर के अंदर उसने खुद से ऐसी कोई टेक्निक इन्वेंट करी होगी जो काशिन कोजी ने अपनी फ्यूचर वाली टेक्निक से देख ली और वो अब इसको बता रहा है कि तू 6 साल बाद जाके ऐसी कोई टेक्निक मास्टर करेगा। चैप्टर में वापस आता है, काशिन कोजी बता रहा होता है कि किसी भी जगह से टेलीपोर्ट करने का बेस्ट मीडियम होने वाला है तेरा निंजा टूल्स। बोरुतो बोलता है मेरी स्वॉर्ड चलेगी, काशिन कोजी बोलता है कुछ भी चलेगा तेरा, शूरिकेन, स्वॉर्ड, एवरीथिंग। और अगर तेरे निंजा टूल तेरे विजिबल रेंज के अंदर है तो बहुत एक्यूरेटली टेलीपोर्ट कर पाएगा। और बोरुतो बोलता है विजिबल रेंज मतलब अगर मुझे बहुत दूर टेलीपोर्ट करना हो तो मैं नहीं कर पाऊंगा। काशिन कोजी बोलता है कर पाएगा, बट यहाँ पे थोड़ी कंफ्यूजन आती है। कंफ्यूजन ये है कि एज्यूम करो बोरुतो ने एक कुनाई राइट में फेंका, एक कुनाई उसने लेफ्ट में फेंका और दोनों एक पॉइंट पे आके उसकी विजिबल रेंज में नहीं रहे। बोरुतो स्टिल उनका टेलीपोर्ट कर पाएगा, पर बोरुतो किस साइड जाएगा उसे वो कंफर्म नहीं होगा। मतलब वो राइट साइड वाले शूरिकन पे जाएगा या फिर वो लेफ्ट साइड वाले शूरिकन पे जाएगा, because shuriken same ही है और फार डिस्टेंस के अंदर मतलब विजिबल रेंज से हट के दो सिमिलर शूरिकन के अंदर फर्क बताना बहुत मुश्किल है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यूज करेंगे ऑब्जेक्ट विद डिफरेंट शेप्स। तो अब तुम्हें समझ आया बोरुतो के कपड़ों के ऊपर जो डिफरेंट डिफरेंट शेप्स है, कुछ उजुमाकी साइन, कुछ स्टार साइन, वो ऑब्जेक्ट्स वगैरह ऐसी फैशन के लिए नहीं है बोरुतो के ऊपर, वो उसकी फ्लाइंग थंडर गॉड टेक्निक में काम आते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर बोरुतो ने ये माउस फेंका राइट साइड और ये शूरिकन फेंका लेफ्ट साइड और ये दोनों बोरुतो की विजिबल रेंज से बाहर जा चुके हैं, बोरुतो बहुत दूर पहुंच चुका है, पर स्टिल अगर वो टेलीपोर्ट होना चाहेगा तो फर्क पता लगा पाएगा एक माउस और एक शूरिकन के बीच में। इसलिए डिफरेंट ऑब्जेक्ट उसके अंदर चाकरा इन्फ्यूज करा और you are done, good to go. But still technique is difficult, तो ट्रेनिंग तो लगेगी इसके अंदर। काशिन कोजी आगे बोलता है ये जुत्सु तू अगले छह साल के अंदर जाके सीखेगा और मास्टर करेगा, पर मैंने अभी के अभी तेरे को सब कुछ बता दिया है। तो चैप्टर थर्टीन के अंदर काशिन कोजी ने जो बोला था ना कि मैं फ्यूचर देख के तेरे को एटलीस्ट जुत्सु के बारे में बता सकता हूँ तो फ्यूचर में यूज करेगा, वो यहाँ पे हो गया एग्जैक्टली। और अभी हमें बोरुतो काशिन कोजी का फ्लैशबैक देखना है जो करंटली दो साल पहले का है और दो साल के अंदर बोरुतो बहुत अच्छी तरीके से flying thunder god technique use कर पा रहा है। अब इसके बाद हम बोरुतो काशिन कोजी का एक और सीन देखते हैं जिसके अंदर बोरुतो काशिन कोजी से बोल रहा होता है कि अगर आप फ्यूचर के अंदर अच्छा बुरा सब देख सकते हो तो हमें ये चीज सबको बता देना चाहिए ताकि अगर किसी की लाइफ में कुछ बुरा होने वाला होगा वो उसे अवॉइड कर लेगा। पर काशिन कोजी सेज हमें यही तो नहीं करना, अगर हम सबको बता देंगे फ्यूचर के बारे में और अगर किसी के फ्यूचर के अंदर कुछ बुरा लिखा होगा तो वो उसे अवॉइड करने की कोशिश करेगा। ऐसे बहुत सारे लोग कुछ ना कुछ करेंगे कि उनका फ्यूचर अच्छा हो, जिससे फ्यूचर और कॉम्प्लेक्स होता रहेगा और एक चीज होती है डेस्टिनी, वो डिस्टर्ब हो जाएगी। काशिन कोजी आगे बोलता है कि मैं एक सिंगुलैरिटी बन चुका हूं, मतलब मुझे पता है फ्यूचर में क्या होने वाला है और जो लोग की डेस्टिनी के अंदर है हम वैसे ही उसे होने देंगे। लोग बोलते हैं ना क्या पता मेरे नसीब में यही लिखा हो, अगर लोगों को पता लग जाए उनके नसीब में लिखा क्या है और अगर वो कुछ बुरा तो लोग उसे बदलना शुरू कर देंगे। तो हमें उस साइकिल को नहीं छेड़ना चाहिए, हमें सबको नहीं बताना चाहिए, जैसा चल रहा है हमें बिहाइंड the scene उसे वैसे चलने देना चाहिए। आगे बोरुतो बोलता है तो फ्यूचर के बारे में तो मेरे को पता लग चुका है, तो क्या मैं भी सिंगुलैरिटी हूँ? और काशिन कोजी बोलता है ऑफ कोर्स तू भी और तू भी आइडा। यहाँ पे रिवील होता है कि ये सब कुछ एक्चुअली में आइडा देख रही थी। जैसे मैंने शुरू शुरू में बोला था हम एक फ्लैशबैक देख रहे हैं जो एक्चुअली में फ्लैशबैक नहीं है, because आइडा अपनी शनरिगान को यूज करके ये सब कुछ देख रही है जो पास्ट में हुआ था। अगर तुम में से कोई भूल चुका तो आइडा के पास एक स्पेशल आई है जिसका नाम है शनरिगान, उससे वो पास्ट में जब तक वो पैदा हुई है उस तक का सब कुछ देख सकती है, ब्रोकन एबिलिटी। और आइडा इस टाइम शारदा और सुमीर के साथ होती है। शारदा एक्चुअली में जानना चाह रही थी कि बोरुतो ने ज्यादा कुछ बता क्यों नहीं रहा, और शारदा ऐसे पूछती है कि तुझे क्या पता लगा, तूने क्या देखा? और आइडा बोलती है बोरुतो तुमको हर चीज नहीं बता रहा बिकॉज उसके भी कुछ रीजंस हैं, बोरुतो नहीं चाहता कि तुम लोग दिक्कतों में फंसो, जो चीज शारदा एक्चुअली में नहीं समझ रही। देखो इस पॉइंट के आगे ना बहुत सारी बातें हैं लड़कियों की ही, मैं पूरा डेप्थ में नहीं जाने वाला, थोड़ा समराइज करके बता देता हूँ, ठीक है। बेसिकली शारदा सब चीजें जानना चाहते हैं। शारदा बोलते हैं कि बोरुतो है कहाँ पे, और इससे पहले आइडा कुछ बोले सुमिरे उसे रोक देती है। सुमिरे उसे बोलते हैं कि बोरुतो की फीलिंग्स की रिस्पेक्ट कर, बोरुतो अगर हमें नहीं बता रहा तो उसके कुछ रीजंस हैं। शारदा बोलती है मैं ये बात समझती हूँ, पर तूने देखा शिंजू कितने पावरफुल है, क्या पता बोरुतो उनके अगेंस्ट नहीं टिक पाए, उसे हमारी हेल्प चाहिए हो। और सुमिरे बोलती है मैं चीज समझती हूँ, बट शिंजू से अगेंस्ट हम भी कुछ नहीं है, और अभी विलेज के अंदर हम मस्ती में जो चाहे वो कर सकते हैं, पर अगर लोगों को पता लग गया कि हमें बोरुतो के बारे में पता है तो लोग हम पे रिस्ट्रिक्शन लगाना शुरू कर देंगे, हम खतरे में आना लग जाएंगे। सारा थोड़ा और बोलने की कोशिश करती है और फिर सुमिरे उसे सुना देती है। वो बोलती है तू बोरुतो की फीलिंग से केयर नहीं कर रही ना, तू मेरी फीलिंग से केयर कर रही, तुझे पता है मुझे बोरुतो पसंद है, पर जब बोरुतो हमें मिला था तू आके हक कर ली थी एकदम से, तू मेरे सामने ये सब करे, तेरे को मेरी फीलिंग का कुछ है ही नहीं। और जरा ये देखो आइडा भाई, गॉडली पावर है इसके पास, ठीक है, she changed Boruto and Kawaki's life, ये पास्ट में कुछ भी देख सकती है और इसको इस सब खिचड़ी में मजा आ रहा है भाई। औरतों को कितनी भी डिवाइन पावर दे दो उनको ऐसी चीजों में मजा आने वाला है। जहां माहौल थोड़ा और हीट अप होता है, सुमिरा जाने लग जाती है, सारदा से रोने की कोशिश करती है क्लास रैप बोल के, और सुमिरे बोल देते हैं कि तुम्हें कब तक क्लास रैप बोलने वाली है, और वहां चली जाती है वो। देखो ये जो गर्ल्स टॉक हुई, जो बोरुतो काशिन कोजी की बात थी, वो मैंने इतनी डेप्थ में नहीं, थोड़ी ऊपर ऊपर से कवर करी। ऑफिशियल ट्रांसलेशन के अंदर अच्छे से बात करूंगा मैं, बहुत सारे पॉइंट्स है बात करने को, पर अभी हम स्पॉइलर कवर कर रहे हैं और आगे बढ़ते हैं। आइडा कॉल आती है शिकमारू से। आइडा शिकमारू से मिले जाते हैं, पर उससे पहले बुड्ढो का इंटरेक्शन है जो मैं कवर नहीं कर रहा, ट्रांसलेशन आएगी तब कवर करेंगे। और वैसे भी कुछ काम की बात नहीं कर रहे लोग, ये लोग वही बोल रहे हैं कि बोरुतो को हमने कैप्चर करा था पर गलती एस्केप हो गया, उसे जल्दी मार देंगे, ये वो नहीं मार पाओगे तुम चुप रहो। हम आते हैं शिकमारू और आइडा पे, और एक चीज मैं भूल जाता हूँ हर बार, जो शिकमारू ने बोल क्या दिलाई इस बार, तुम में से बहुत लोग भूल जाते होगे, वो ये कि आइडा की चार्मिंग पावर, अगर तुम्हें याद है तो इस पावर से ओत्सुकीज और आइडा के रिलेटिव भी इम्यून है। बस ये वही पावर है कि जो भी आइडा के आसपास होगा वो उसे प्यार करने लगेगा, मतलब चाह के भी वो आइडा को हर्ट नहीं कर पाएगा। शिकमारू वही बोल रहा होता है कि तेरी वो वाली पावर की वजह से जो मेरे को इंपॉर्टेंट बात करने है मैं नहीं कर पा रहा, मेरा दिमाग स्लो हो रहा है। पर इनकी बात फाइनली शुरू होती है और शिकमारू पूछता है कि सैंड विलेज की क्या हालत है इस टाइम, एंड आइडा से जहाँ तूने एक्सपेक्ट करा था वही हुआ है, एक नया शिंजू पैदा हो चुका है और उसका नाम है रियू। एंड शिकमारू नोज वो शिंकी का शिंजू है, और आइडा बताते हैं कि उसका टारगेट है गारा, जो इस टाइम खुद शिंकी मतलब रियू के सील में ही सील्ड है। अगर वो चाहे तो अपनी सील अनडू करके he can just kill Gaara. Shikamaru बोलता है अगर हमें जल्दी कुछ नहीं करा तो गारा टपक सकता है, तो वो फटाफट कुछ लोगों को भेजने वाला है सैंड विलेज मिशन पे। अब देखो आइडा की जो पावर है कि वो प्रेजेंटली जो कुछ हो रहा है कहीं पे भी कुछ भी देख सकती है, साथ में पास्ट का भी, उसकी एक लिमिटेशन आ चुकी है। आइडा खुद बताते हैं कि जब शिंजू द्वारा की मीटिंग चल रही थी तब मैं रियल टाइम पे उनकी मीटिंग देख रही थी, और तब उनमें से एक शिंजू मेरी तरफ देख के बड़बड़ा रहा था। शिकमारू और आइडा दोनों को ऐसा लग रहा है कि ऐसा हो सकता है कि उसमें कोई पावर हो आइडा को नोटिस करने की, इसलिए शिंजू रियल टाइम में क्या सोच रहे हैं क्या कर रहे हैं आइडा वो नहीं देखेगी अब से। कुछ टाइम बीत जाने के बाद वो देखेगी कि शिंजू क्या कर रहे थे, तो ये थोड़ा डिले डालने वाला है इसकी ऑब्जर्वेशन के अंदर, थोड़ा काइंड लिमिटेशन आ चुकी है इसकी पावर के अंदर ये। और ये वाला सीन बक्का शिंजू आइडा को देख रहा होता है, हमने कुछ चैप्टर पहले देखा था जब वो लोग डिसाइड कर रहे थे कि उनका टारगेट कौन होने वाला है। फिर आगे आइडा बोलती है वैसे तूने बोरुतो की हेल्प करी ना एस्केप करने में। शिकामारू बोलता है मैंने नहीं नहीं क्या क्या बोल रही है यार तू। आइडा बोलते हैं मुझसे मत छुपा, मुझे मालूम है। ऑफ कोर्स उसको मालूम है, सबको देख रही होगी वो। आइडा बोलते हैं वैसे भी मैं किसी को बताने नहीं वाली, मेरा कोई फायदा नहीं होने वाला इस चीज के अंदर। पर हाँ आइडा शिकामारू को बोरुतो कवाकी जो टेम्पररी अलायंस है उसके बारे में बता देती है और बोल देती है कि उनको बॉदर मत करियो, वो जो करना है करने दियो। अब शिकामारू आइडा से पूछता है कि तुझे पता है ना कि बोरुतो का वो सीक्रेट पार्टनर कौन है जो उसकी हेल्प कर रहा है। शिकामारू बोलता है थोड़ी देर पहले टोड के मीडियम से मेरी उससे बात हो रही थी और मेरे हिसाब से वो बंदा काशिन कोजी है। And bro is right. आइडा के बाद से टोड बाहर आता है जो बोलता है शिकामारू यू आर राइट. पर आगे ये टोड बोलता है, मतलब टोड नहीं बोलता, काशिन कोजी टोड के थ्रू बोलता है कि मैं तुझे कुछ बताने वाला हूँ, चुपचाप सुनियो और कोई सवाल मत पूछियो। काशिन कोजी बोलता है अभी के अभी तीन शिनोबीज को सैंड विलेज भेज और वो शिनोबीज हैं कोनोहामारू, सारादा और मित्सुकी। दो सैंड शिनोबीज तेरी टीम की हेल्प करेंगे बिकॉज रियू और मात्सुरी वहां पे आने वाले हैं। एंड ऑफ कोर्स काशिन कोजी ये सब अपने फ्यूचर से देख रहा है। अब शिकामारू थोड़ा सवाल जवाब करने की कोशिश करता है कि मेरे को रीजन दे दे, पर ही इज लाइक कोई सवाल जवाब नहीं भाई। काशिन कोजी ऑल्सो सेज कि हिमावारी का ध्यान रखो, उसे विलेज से बाहर मत जाने दो बिकॉज जूरा उसके पीछे लगा हुआ है, अगर वो विलेज से बाहर गई वो खत्म। ये सुनकर में भी तुम सोच रहे होगे अच्छा अगर वो विलेज से बाहर गई तो वो खत्म, पर जूरा भी तो विलेज में आ सकता है ना, वो आ सकता है पर जूरा विलेज में तबाही करना पसंद नहीं करेगा। ऐसा इसलिए बिकॉज जूरा बहुत वैल्यूज रखता है कोनोहा के कल्चर के अंदर, उसे विलेज के अंदर लड़ना बिल्कुल पसंद नहीं है। खैर उसने एक या दो टेल बीस बम विलेज के अंदर ही मारे थे। काशिन कोजी एक चीज और बताता है कि अगर जूरा विलेज के अंदर आता है फ्यूचर के अंदर और वो बुक स्टोर में जाए जहां वो पहले गया था तो उसको एज अ कस्टमर ट्रीट करना बस। शिकामारू बोलता है क्या मजाक कर रहा है भाई, उसको हम बोले आओ सर आओ बैठो बुक लो चाय पियो, ये थोड़ा ना करेंगे साथ हम। काशिन कोजी बोलता है यही करना पड़ेगा, the most important thing is जूरा को प्रोवोक नहीं करना है तुम्हें। काशिन कोजी खुद बोलता है उसके against victory seems impossible. Kashin Koji आगे बोलता है कि जूरा की जो टीम है मतलब और शिंजूस उनको मारना शुरू करो और ट्राई करो जूरा का इन्वॉल्वमेंट ना हो उन सब के अंदर, और अगर जूरा आता है रन अवे। ये खौफ बन रहा है जूरा का। तो आप बोला जा रहा है अगर वो दिख जाए लड़ो मत उससे, बिकॉज लड़ोगे तो मारे जाओगे। और हाँ जूरा विलेज में लड़ना नहीं चाहता बिकॉज उसे नॉलेज गेन करनी है हर चीज के बारे में, उसे और जाना है कल्चर के बारे में, उसे बुक स्टोर संभाल के रखनी है, उसे बुक्स पढ़नी है, तो उसे ट्रीट करो एज अ कस्टमर। और अभी के लिए इतना ही, अब वीडियो खत्म नहीं हो रही। काशिन कोजी बोलता है, वो जाने लगता है पर शिकामारू उसे रोकता है, पर काशिन कोजी बोलता है रुक रुक, थैंक यू बोरुतो हेल्प करने के लिए, और मुझे पता तूने ये चीज दिमाग ने दिल से करा था। ये कहते काशिन कोजी का टोड है चला जाता है और शिकामारू स्मोकिंग करना शुरू हो जाता है। इसके बाद हम सुमीरी को देखते हैं, of course she is sad because उसको स्मैश करने का मौका नहीं मिला बोरुतो को। वैसे how crazy is this, Boruto की रिज इज नेक्स्ट लेवल, लड़कियां लड़ रही है उसके पीछे। पर हाँ, इससे पहले चैप्टर खत्म हो हम देखते हैं सैंड विलेज का सीन जहां पे सारादा, मित्सुरी, मित्सुरी, मित्सुकी और कोनोहामारू आ चुके हैं। एंड ऑल्सो सैंड विलेज के दो शिनोबी योडा और अराया भी आ चुके हैं जो शिंकी के टीममेट थे। शिकामारू ने इन लोगों को एक पर्टिकुलर कोऑर्डिनेट बताते हैं, सारे वहां पहुंच जाते हैं। जो लोग वहां पहुंचे थोड़ा आसपास देख रहे होते हैं कि इन्हें कोई दिख जाए। उसके बीच में काफी इंटरेस्टिंग बात होती है अराया और सारादा की।
अराया सारदा को बोलते तेरी वाइब काफी बदल चुकी है, मतलब तू कपड़े वगैरह डिफरेंट टाइप के पहन रही है आजकल, क्या सीन, क्या किसी मर्द की वजह से ऐसा हो रहा है? और तो सारदा मना कर देती है, बट यही सच है। रिसेंटली फ्रांस के अंदर इकिमोटो सेंसे और किशिमोटो सेंसे का इंटरव्यू हुआ था, तब इकिमोटो सेंसे ने रिवील करा था कि सारदा ऐसे कपड़े पहनती है because of Boruto, she misses Boruto. तो हाँ, उसकी जो वाइब चेंज हुई है उसके पीछे एक मर्द का ही हाथ है। देख लो यंग लॉर्ड का रिस, लौंडे का स्टाइल ही बदल दिया। पर शिकामारू ने जो कोऑर्डिनेट्स दिए ये बिल्कुल सही होते हैं, बिकॉज यहाँ से कोनोहामारू नोटिस कर लेता है दो शिंजूस को, जो रियू और मासुरी ही हैं, जो काशिन गोजी ने बताया था। ऑफकोर्स ने फ्यूचर देख लिया होगा। और इन दोनों ने टोड को पेल दिया। कितना बड़ा अचीवमेंट है, टोड को पहले खड़े हो रखे हैं वहां पे। पूरे टोड मर गया, सस्ता नक्शा करके सो गया। पर हाँ, टोड को देख के मात्सुरी और रियू बोलते हैं हमें एक और क्लू मिल गया बोरुतो के और नजदीक पहुंचने का। और इसी के साथ चैप्टर 16 के स्पॉयलर्स खत्म हो जाते हैं homies. If you ask me, chapter के अंदर हमें काफी सारी इंफॉर्मेशन थ्रो करी गई, हमें काफी कुछ नया पता लगा और स्टोरी के अंदर आगे क्या होने वाला है हम वो भी गेस कर सकते हैं अब तो। लाइक एक सेगमेंट स्टोरी का इज प्रिटी क्लियर कि सैंड विलेज के अंदर यहाँ पे लड़ाई तो होगी पक्का। रियू और मात्सुरी यहाँ पे आ रखे हैं बोरुतो को ढूंढने, जो है ओरोचिमारू का हाइड आउट के अंदर, और गारा का सील्ड है ओरोचिमारू हाइड आउट के अंदर। तो ऐसा डेफिनेटली हो सकता है कि योडो, अराया, सारादा, मित्सुकी, कोनोहामारू वर्सेस रियू और मात्सुरी हो वही सेम ओरोचिमारू हाइड आउट के अंदर, और इस बार में भी वो गारा को बचा रहे हो। एंड हु नोस, क्या पता इस फाइट के अंदर हम किसी की नई पावर देखें, या फिर ऐसा हो कि हमें शिंजू की कोई वीकनेस के बारे में पता लग जाए। जो भी है देखें हम आगे हमारे चैप्टर्स के अंदर। पर हाँ, again this was not the official translation, वो आएगी अच्छे से बात करेंगे। पर होमीज अभी के लिए स्पॉइलर वाली वीडियो इतनी थी। अगर आज चैप्टर सुनने के बाद तुम्हारे माइंड में कोई थ्योरी या कोई पॉइंट आता है कमेंट में जरूर बताना। I will love to read that. You can watch more videos right here. 11th की वीडियो आ चुकी है, जाके देखो। मैं तो नहीं मिलता हूँ, सायोनारा।